कुछ ठगे हुए कुछ हारे हारे हवा की कुछ गर्म फवारे डून रहे हैं पूरे शहर में इन कंकर पत्थर से क्या रीप देगा अपके मैं बर्सा तो कहां सीपेगा अपके मैं बर्सा तो कहां सीपेगा ये छोटी सी परप्रस्तुती है जो मैंने दिल्ली के व्रिक्ष संहार से आहत होकर के लिखी है कि जिस भयावह पर्यावरन की बातें पुष्ट दर पुष्ट की जा रही ही थी वह दिना बात चुका है कि दिल्ली की वायू बिना किसी मौसमी पक्षपात के आज प्रते दिन दूशित है और ऐसे मैं दिल्ली जैसे छोटे शहर से सोला हजार व्रिक्षों का काट देना दिनकर जी की दो पंक्तियां यहां दुलाता है कि जब नाश मनुष्ट का आता है पहले विवेक मर जाता है तो दुबारा मैं ऐसा चुनेगा कि अपके मैं बरसा तो कहां सीतेगा कि कुछ ठगे हुए कुछ हारे हारे मौसम के कुछ गर्म फवारे ढून रहे हैं पूरे शहर में इनकंकर पत्थर से क्या रीपेगा अपके मैं बरसा तो कहां सीतेगा कि बून बून बादल के बरस जाने से क्या सडकें भी क्या महक सकेंगी कि बून बून बादल के बरच जाने से क्या सडकें भी क्या महख सकेंगी रोज रोज की सियासी बहश से क्या अब अदालतें भी बहख सकेंगी जिसकी कुलाडी उसकी एश नया ये जग पाट सीखेगा अपके महबरसा तो कहां सीखेगा कि कोई लड़े असल में आवाज उठाए, ऐसे क्या ही किसमे होसले होंगे, कोई तो सामने आए, बताए, कि किसके छट पे घोसले होंगे, कि कोई लड़े असल में आवाज उठाए, ऐसे क्या ही किसमे होसले होंगे, कोई तो सामने आए, बताए, कि किसके छट पे घोसले होंगे, ऐसे बने आवाज का नजारा भी, जरा सोचो कितना बद हवाज दिखेगा, अपके मैं बरसा, तो कहां सीपेगा, कि किसकी बाहों में गिरेंगी बूंदें, किसी कोटो आकर बताना होगा, कि आखिर कौन से कहां के पौधों से, हजारों हजार विक्षों का हरजाना होगा, इस लिपे पुते संसार में आखिर, अब हर्याली भी क्या इंसा लिपेगा, अपके मैं बरसा, तो कहां सीपेगा, अपके मैं बरसा,